नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Study with Gyan Prakash में। एक बहुत ही अच्छी खबर निकल के आ रही है अड़सठ हजार पाँच सौ शिक्षक भर्ती परीक्षा से जुड़ी हुई, और यहाँ पर जो भी अपडेट प्राप्त हो रहा है उसके अनुसार अब इस परीक्षा को क्वालिफाई करना बहुत ही आसान हो गया है। मामला तो यहाँ तक बन रहा है कि जिन लोगों ने भी आवेदन किया है लगभग सबकी नौकरी यहाँ पर तय मानी जा रही है, बशर्ते कि आप थोड़ी सी मेहनत कर दें। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर जो न्यूज़ निकल के आ रही है उसके बारे में अगर हम बात करें तो जैसा कि आपको पता होगा कि UP TET 2017 का जो है रिजल्ट जारी कर दिया गया है और इसके लिए जो है अब अंतिम रूप से शिक्षक भर्ती का जो रास्ता था वो साफ हो चुका है। पहले परीक्षा जो थी 12 मार्च को होनी थी, लेकिन यूपी टीईटी के रिजल्ट के कारण इस परीक्षा को स्थगित कर दिया गया था और अब कोर्ट के निर्देश पर दो ग्रेस अंक देकर इस परिणाम को जारी कर दिया गया है, यानी कि इसमें जितने भी अभ्यर्थी थे उनको दो ग्रेस अंक और भी दिया गया है। तो इससे क्या हुआ कि 4423 और भी अभ्यर्थी जो सफल हो गए हैं और इनके लिए एक अच्छी खबर यह है कि इनका भी आवेदन लिया जाएगा, उसके बाद ही परीक्षा होगी। अड़सठ हज़ार पाँच सौ की जो परीक्षा होनी है, किसी भी अभ्यर्थी को फेल नहीं किया गया है, यानी कि जो पहले रिजल्ट जारी हुआ था उसमें जो भी पास था वो पास ही है। 4423 नए लोगों को पास कर दिया गया है और ये रिजल्ट जो है यूपी बेसिक एजो बोर्ड यानी कि Official Website पर अवेलेबल है। अगर आपने अभी तक डाउनलोड नहीं किया है तो डाउनलोड कर लीजिए। देखिए ये Official Website है, यहाँ पे आपको क्लिक करना होगा और जब आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए रिवाइज रिजल्ट, संशोधित परिणाम, यहाँ पर अब आप इसे जाके डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, यहाँ पे आपका अपना रोल नंबर आपको डालना होगा और ये कैप्चा डालना होगा। प्रोसीड बटन पे क्लिक करेंगे और आपका जो नया वाला रिजल्ट है वो डाउनलोड हो जाएगा। ठीक है, अब देखो एक अच्छी खबर जो निकल के आ रही वो ये है कि यूपी टीईटी का जो रिजल्ट आया था 2017 का, उसको देखते हुए सरकार भी डर गई है। उसे ये अंदेशा हो गया है कि अड़सठ हजार पाँच सौ लोग क्वालिफाई कर पाएंगे परीक्षा को या नहीं कर पाएंगे, तो इस अंदेशे के चलते यहाँ पर घटा दिया गया है। यानी कि जो पासिंग परसेंट था पहले, जैसा कि आपको पता है कि जनरल और ओबीसी के लिए 45% रखा गया था पासिंग परसेंट, और जो है एससी और एसटी के लिए 40% रखा गया था। यानी कि 150 अंक की जो परीक्षा होनी थी उसमें जनरल और ओबीसी कैंडिडेट को सड़सठ दशमलव पाँच जीरो यानी कि लगभग अड़सठ अंक प्राप्त करना था पास होने के लिए, क्वालिफाई करने के लिए, ताकि उनकी मेरिट बन सके, मेरिट लिस्ट में उनका नाम आ सके। और एस सी एस टी को 60 अंक प्राप्त करना था आउट ऑफ 150। लेकिन अब जैसा कि रिजल्ट जब जारी हुआ था तो आपने देखा था कि जो रिजल्ट जारी हुआ था उसमें प्राथमिक स्तर के का जो रिजल्ट था वो बहुत ही कम था, सत्रह दशमलव तीन चार प्रतिशत मात्र था। उच्च प्राथमिक स्तर पर रिजल्ट और भी पुअर था, केवल सात दशमलव आठ सात फीसदी कैंडिडेट ही क्वालिफाई कर पाए थे। तो अड़सठ हजार पाँच सौ की जो शिक्षक भर्ती परीक्षा है इसमें सिर्फ प्राथमिक टीईटी पास अभ्यर्थी ही शामिल हो सकेंगे। तो यहाँ पर अगर हम बात करें तो प्राथमिक स्तर की जो टीईटी परीक्षा हुई थी उसमें कुल मिला के तीन लाख उनचास तीन लाख उनचास हजार एक सौ बावन अभ्यर्थियों ने रजिस्ट्रेशन किया था। परीक्षा में बैठे थे दो लाख छिहत्तर हजार छह सौ छत्तीस और पास हुए थे कितने, मात्र सैंतालीस हजार नौ सौ पचहत्तर, यानी कि सिर्फ सौ में से सत्रह कैंडिडेट ही पास हो पाए थे। तो सरकार को एक अंदेशा यह भी हो रहा है कि हो सकता है कि इस बार भी जो पासिंग, जो नंबर ऑफ पासिंग कैंडिडेट्स हैं वो काफ़ी कम हो जाए, तो इसका असर पड़ेगा। और अड़सठ हज़ार पाँच जो की जो शिक्षक भर्ती परीक्षा है तो उसके लिए घटा दिया गया है पासिंग परसेंट। और यहाँ पर जो न्यूज़ निकल के आ रही है वो न्यूज़ ये है कि बेसिक शिक्षा परिषद के प्राथमिक स्कूलों में अड़सठ हज़ार पाँच सौ सहायक अध्यापकों की भर्ती के लिए 27 मई को प्रस्तावित 150 अंकों की लिखित परीक्षा में 33% नंबर पाने वाले पास माने जाएंगे। यानी कुल मिला के अगर आप उनचास दशमलव पाँच जीरो यानी कि अगर लगभग 50 नंबर, एक तिहाई अंक, 150 का एक तिहाई यानी कि 50 नंबर भी अगर कोई प्राप्त कर पाता है तो वो अध्यापक बनने के लिए योग्य माना जाएगा। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के निर्देश पर परीक्षा नियामक प्राधिकारी कार्यालय ने परीक्षा की तैयारियां शुरू कर दी हैं। शासन के निर्देश पर पास प्रतिशत कम करने का प्रस्ताव भी भेज दिया गया है। यानी कि पहले जो ये 45% और 40% था, अब उसे घटाकर 33% कर दिया गया है। न्यूज ये है कि पहले सामान्य व ओबीसी वर्ग के अभ्यर्थियों के लिए 45% एवं एससी एसटी के लिए 40% नंबर रखा गया था, लेकिन शिक्षा मित्र पास प्रतिशत कम करने का दबाव बनाए हुए थे। 33% पर पास मान्य होता है, तो 150 अंकों की परीक्षा में उनचास दशमलव पाँच मतलब लगभग 50 नंबर पाने वाले भी शिक्षक बनने के योग्य होंगे। सफल अभ्यर्थियों को ही सहायक अध्यापक भर्ती परीक्षा उत्तीर्ण होने का प्रमाण पत्र जारी किया जाएगा। अब यहाँ पे अगर आप देखें तो यहाँ पर कितने लोग पास हुए हैं, तो यहाँ पर कुल जो पास हुए इस बार UP TET में वो हैं बावन हजार चार सौ तेईस। पहले पास हुए थे जितने लोग उनमें से चार हजार चार सौ तेईस लोग बढ़ गए हैं। टोटल मिला के बावन हजार चार सौ तेईस लोग ही इस परीक्षा को क्वालिफाई कर पाए हैं और पूरी जो सीटें हैं इस भर्ती में वो हैं अड़सठ हजार पाँच सौ। हालांकि जो आवेदन हुए हैं उनकी संख्या अधिक है। आवेदन के बारे में अगर बात करें तो एक लाख चौबीस हजार नौ सौ अड़तीस आवेदन हुए थे और उसमें जो है एक लाख बीस हजार आठ सौ छियालीस अभ्यर्थी परीक्षा में शामिल होंगे, क्योंकि इनमें से चार हजार बानवे के जो आवेदन थे वो विभिन्न कारणों से निरस्त कर दिए गए थे। ठीक है, अब देखिए इसका मतलब ये यहाँ पे निकल के आता है कि अब जो एक कंपटीशन होता होना था वो काफ़ी आसान हो गया है। पहली बात तो ये है कि नंबर ऑफ कैंडिडेट्स बहुत ही कम है, लगभग दुगने भी नहीं है। ठीक है, यहाँ पर डेढ़ गुने का मामला बन रहा है। और अगर आप रेलवे के बारे में बात करें तो एक सीट पर 300 लोग दावेदार हैं, यहाँ पर एक सीट पर लगभग एक ही दावेदार है। यानी कि जो लोग अपना जो है कम से कम तैंतीस प्रतिशत अंक ला मतलब लाने में सफल रहेंगे, उनकी नौकरी एक तरीके से निश्चित मानी जा सकती है। तो ये एक बहुत ही अच्छी खबर है। हालांकि अभी न्यूज ये आ रही कि 27 मई को परीक्षा हो सकती है, लेकिन ये परीक्षा जून के पहले सप्ताह में संपन्न होने के बारे में भी सूचना मिल रही है। ऑफिशियली अभी तक कोई भी डिक्लेरेशन नहीं हुआ है, जैसे कोई सूचना प्राप्त होती है आपको दी जाएगी। हमारे चैनल पर बने रहिए आप, और सभी खबरें और जो अपडेट्स होते हैं और मॉक टेस्ट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। आपके स्क्रीन के नीचे सब्सक्राइब का लाल बटन आ रहा होगा, वहां पर प्रेस कर दीजिएगा। साथ ही साथ बेल आइकन पर भी दबा दीजिएगा, ताकि जब भी कोई वीडियो अपलोड होता है इस चैनल पर उसका नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो thanks for watching friends, please do like and share. मिलते हैं अगले वीडियो में, आज्ञा दीजिए, नमस्कार, जय हिंद।